गुड मॉर्निंग दोस्तों, क्या हाल चाल, welcome back to my new vlog. तो सुबह के लगभग साढ़े दस अभी बज रहे हैं। आज ना ये मिस्टर किसी डॉगी से फाइट करके आए हैं और वहाँ पे आप देख सकते हैं पूरा कट के आए हैं। और भाई इसको अब हल्दी उल्दी कुछ लगानी पड़ेगी, अदरवाइज ना इसको मैं हल्का सा भी अगर कुछ टच करने की कोशिश कर रहा हूँ ना भाई, तो ऐसे में ही मेरे को ही काटने पे आ रहा है, मतलब मेरे को ही उल्टा डराया जा रहा है। चलो ऐसे बाहर घूमता रहेगा भाई लवारिस, तो ऐसे में तो काटेंगे ही काटेंगे लोग, इसे धीरे धीरे समझ आ जाती है। वैसे जब कोई काटता है ना तो भाई तब इसको दो चार दिन के जाना बंद हो जाता है। आइए वेलकम वेलकम वेलकम, ठीक हो। तो आज का दिन ना थोड़ा Homestay पे ज़्यादा मेहनत करनी है, तो ऐसे मैं थोड़े दोस्त लोगों को मैंने बुलाया है कि आप लोग भी आ जाओ हेल्प करने। तो सारे लोग धीरे धीरे आ रहे हैं। फिलहाल अज्जू भाई और मनीष भाई वहाँ पे बैठ के खाना खा रहे हैं, तो मैं भी खाना खा लेता हूँ फटाफट। गिलास के अंदर ना तेल और हल्दी मिक्स कर देते हैं, लेकिन आप देख सकते हैं जनाब यहाँ पे स्टिल देखे जा रहे हैं, क्योंकि उनको पता है कुछ ना कुछ तो हो जा रहा है। मतलब अगर मैं लगाने की कोशिश करूँगा ना तभी भाग जाएगा। बड़े हिसाब से मेरे को सारी चीज़ें करनी पड़ेंगी। पूरी खेल समझ रहा है कि मेरे लिए कुछ बनाया जा रहा है यहाँ पे। अब इसको क्या पता भाई कि मैं तो इसकी केयर कर रहा हूँ, बट ये कुछ और ही समझेगा। बड़े हिसाब से लेके जाना पड़ेगा ताकि इसको ऐसा फील हो कि ये बंदा तो आराम से चाय पी रहा है और इससे कुछ लेना देना है नहीं। देखो इसे अपनी एक्टिविटी शायद से समझ गया, कुछ उस तरह से दिखा रहा है। मैं चुपचाप यहाँ से फेंकूँगा, फिर देखते हैं। अरे नहीं उठ गया, कहीं काट ना दे भाई। टांगे ऊपर कर देता हूँ अच्छी तरह से, ये भी सही रहता है क्योंकि ये देखो लगाने नहीं देंगे जनाब। बस दो तीन बूंदे गिरी अभी, भाग गए। आजा, अब मैं इसके पीछे जितना भी भागूंगा ना दोस्तों ये नहीं रुकेगा, मेरे को इतना सा पता है इसके बारे में। आजा ले ले मैं सोनी सोनी मेरे पुत्र, बैठ जा बैठ जा बैठ जा बैठ जा बैठ जा इधर, बैठ जा बैठ जा बैठ जा बैठ जा बैठ जा बैठ जा, तेरे को नहीं खा रहा मैं, नहीं खा रहा, बैठ जा। बात ये भी है ना कि हम इसे पकड़ भी नहीं सकते क्योंकि अब बड़ा हो गया है और कौन कब कैसे काट दे भाई कोई पता नहीं। तो अभी वापस Homestay पे पहुंच चुके हैं दोस्तों। आज ना हमें क्या करना है कि इस वाली जगह पे ये लकड़ियाँ वकड़ियाँ पूरी हटा के एंड यहाँ पे टॉयलेट और वॉशरूम बनानी है, दो चीज़ें। तो उसके लिए आपको पता है खर्चा भी भाई आने वाला है, क्योंकि पहाड़ों में ना कोई भी चीज़ की जो लागत है दोस्तों बहुत ज़्यादा पड़ती है। यहाँ पे अगर ईट ईट की बात करूँ वो भी बारह से तेरह रुपये की ईट पड़ती है। चलो बाकी तो जो होगा देखा जाएगा। फिलहाल अभी यहाँ पे मेहनत करते हैं और सारी की सारी लकड़ियाँ जो वो यहाँ से हटा देते हैं। वैसे आज की डेट में तो ये लकड़ियाँ भाई हटानी पड़ रही है यहाँ पे, बट कल को ना दोस्तों इन्हीं लकड़ियों से कि यहाँ पे बैठ के ना आपको बिल्कुल पहाड़ों के सामने बोनफायर करवाएंगे और जिस हिसाब से आप चाहो वैसे एंजॉय कर सकते हो। कुछ इस तरह का व्यू जो आप देख सकते हैं Homestay के बाहर से दिखता है, काफ़ी रिलैक्स सा फील होता है हमें भी, क्योंकि हम तो डेली देखते हैं और नया जो आता है ना भाई तो उसके लिए तो फिर आप लोग समझ ही सकते हो कि क्या चीज़ और क्या व्यू है। ये काम की भागदौड़ में ना भाई सच बताओ तो कभी यहाँ जाना पड़ता है कभी वहाँ जाना पड़ता है। तो मम्मी की तबीयत जो है ना सुबह से एक्चुअली बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई थी, तो ऐसे में मम्मी और रिया तो चले गए हॉस्पिटल और मेरे को बोल के गए कि भाई अब थोड़े खेत और भी बचते हैं तो उनमें भी हल चलवाना है। तो ऐसे में बोल गया कि तू तीन चार बजे तक Homestay में काम कर लेना, उसके बाद फिर हल जोतने लग जाना। मैंने कहा चलो ठीक है। तो अभी ना फिलहाल दोस्तों सेब लेके खा रहा हूँ नमक के साथ में और वेट कर रहा हूँ थोड़ी देर में यहाँ पे बैल पहुँच जाएंगे। हल और जो साथ में होता है मतलब जिससे बैल को कैप्चर करते हैं उसको बोलते हैं जुंगला, वो यहाँ पे पहुंच चुका है। तो बस भाई कुछ ऐसी ऐसी लाइफ चल रही है। तो लो जी दोस्तों बैल भी जोत दिए। अब सही बताऊँ ना तो कभी कभी तो इतना बुरा फील आता है ना, मतलब एक तो आपकी अंदर की हालत ठीक ना हो, ऊपर से फैमिली भी ठीक ना हो, ऊपर से आपको भाई इस तरह काम करना पड़े धूप में, कभी यहाँ कभी वहाँ भागना पड़े, सौ टेंशनें हो जाती है ना दिमाग में। तो यार चाहता तो हूँ लोगों की तरह मेरी ज़िंदगी भी हो कि ग्यारह ग्यारह बजे डॉक्टर का सपोर्ट मिले और शायद से अपने आप को समझा पाऊँ मैं, लेकिन ना सच बताऊँ तो सारी की सारी चीज़ों के साथ अकेले ही डील करना पड़ता है। यहाँ पे रहूँगा तो लोग बोलेंगे कि ऐसा है वैसा है। सच बता दूँ तो अब यही है कि इनकम सोर्स ना यूट्यूब ही, तो इसके ऊपर ना चाहते हुए भी सच बता देता हूँ मैं, मेरा एक परसेंट भी दिल नहीं होता है वीडियो बनाने का, बट फिर भी आप लोगों के सामने बना के दे देता हूँ। बट एक्चुअल में बहुत ज़्यादा यार आप समझ सकते हो ना, पर बनानी पड़ती है मजबूरी में। बट ट्रस्ट मी कि ये दिन ऐसे बिल्कुल नहीं रहेंगे, क्योंकि यही है जितनी मेहनत करोगे ना उतना आगे बढ़ोगे, आप लोगों को अच्छी तरह से पता है। तो अभी चलो थोड़ी देर करते हैं हार्डवर्क, साथ में एक अपने भाई भी है, ये भी लगेंगे तो साथ फिफ्टी फिफ्टी करके जो देते हैं पूरे खेत को। और ऊपर से जब लोग गालियां देते हैं ना और बोलते हैं कि भाई ऐसे ऐसे तुम सिंपैथी लेते हो, ऐसे करते हो, मैं एक चीज़ बोलता हूँ, ये सिंपैथी नहीं है लाला, ये बचपन की करी हुई मेहनत है जहाँ से कि हम स्टैंड करें। भाई तुम्हें पढ़ा दिया जाता है, लिखा दिया जाता है, अच्छी जगह पहुँचा दिया जाता है, तो ऐसे में फिर भाई अब क्या बोले यार, क्या बोल सकते हैं ना। मैं किसी को भी यहाँ पे टारगेट नहीं कर रहा हूँ, बट उन लोगों को बोल रहा हूँ जो खासकर comment बॉक्स में गालियाँ देने आ जाते हैं फोकट की, है ना। अब कल परसों एक बंदे की बात मैं बता रहा हूँ, वो मेरे को गालियां दे रहा था कि साला शराबी और एमसी लिखा उसने आगे, और जब मैं उसकी प्रोफाइल में गया पर्सनली तो मैंने देखा कि उसने क्या अपलोड करके रखा है। तो ऐसे ऐसे लोग भी होते हैं लाइफ में, है ना। वैसे मैं इन लोगों की टेंशन ज़्यादा स्ट्रेस क्यों लूँ, क्योंकि मेरे भोलेनाथ ने आप लोगों जैसे भाईचारे इतने दिए हैं, इतने सपोर्ट करने वाले दिए हैं ना कि दिल से बोलता हूँ थैंक यू। बस देखते रहना, इस सफ़र में जारी रहना, आपका भाई आपके सामने बड़ी चीज़ें करके दिखाएगा। और ना दोस्तों comment की संख्या नहीं घटना चाहिए, इसी बात के ऊपर एक सजेशन दे दो, comment दे दो, बट कर दो, क्योंकि जो नहीं पसंद करते हैं ना, जो हेट करते हैं किसी रीजन की वजह से, उनको भी एक दिन अच्छी तरह से जवाब देंगे। बाकी समय आगे चल ही रहा है, चलो वापस थोड़ी देर आ गया था यहाँ पे, चलता हूँ वापस खेत की तरफ। तो अपना दोस्तों कुल मिला के काम जो वो यहाँ पे भी शुरू कर दिया है, कभी यहाँ कभी वहाँ। और ये दोस्त तो इनको तो आप जानते हैं, ये नए भाई आए हैं, ठीक ठाक हो, बढ़िया, ठीक है। तो यार देख लो आप, अब इसके हमें लगभग पाँच फुट अंदर की तरफ जाना है, छः बाई छः का ऐसे मतलब पूरा ये पोर्शन खुद से खाली करके तो जाना है। तो चलो भाई अब क्या कर सकते हैं, करते हैं काम शुरू। तो काम करते करते ना दोस्तों शाम का टाइम अभी हो गया है, लेकिन यहाँ पे एक दोस्त जो मेरा हेल्प करवाने आया था ना, एक्चुअली किसी की गाड़ी लेके आया था। अब गाड़ी वाले को जरूरत है अपनी गाड़ी की, वैसे मैंने सोचा कि चलो भाई तुम उस गाड़ी को छोड़ के आ जाओ, पीछे पीछे मैं भी जाता हूँ। और फिर वापस दोस्त बोल रहा है कि यहीं पे बैठेंगे, मैंने कहा चलो ठीक है। तो अभी फिलहाल वहाँ पे जा रहा हूँ। और भाई जरा मौसम देखिए किस तरह का हो रखा है अभी, हर तरफ ना लाल लाल कलर के जो ये बादल है ना, मतलब बड़े ही ऐसे लग रहे हैं, खतरनाक भी लग रहे हैं मुझे तो और प्यारे भी लग रहे हैं। हालांकि इस तरफ तो पूरे वाइट है, बट इस तरफ पता नहीं क्या ऐसा चमत्कार हो गया है कि ऐसे में भाई आप देख सकते हैं कि गांव मेरा ना किस तरह का दिख रहा है। तो अभी ना दोस्तों उस जगह पे पहुंच चुके हैं जहाँ पे कि दोस्त को गाड़ी छोड़नी थी और दोस्त गाड़ी छोड़ के बस थोड़ी देर में आ जाएगा। फिर उसके बाद वापस चलेंगे और Homestay पे वही वैसे के वैसे ही काम करेंगे, क्योंकि आज हमने सोच रखा है ना कि जितना गड्ढा खोदना है ना भाई वो आज ही खोद देंगे पूरा का पूरा गड्ढा। बेशक उसके लिए हमें लाइट का यूज़ क्यों ना करना पड़े। तो बाकी के दो बंदे उतनी देर रेस्ट कर रहे हैं, मैंने कहा चलो आप बैठो हम जाके आते हैं। सोनी पुत्र अभी ठीक है, अभी ठीक है मेरे सोनी पुत्र, ठीक है। इसको ना दोस्तों मैंने थोड़ी सी लगाई है हल्दी, उसके बाद में शायद से थोड़ा सा रिलैक्स फ्री कर रहा है और अभी पूरा खेलने के मूड में। आजा चला आजा चला आजा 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 ओए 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 सोनी पुत्र सोनी सोनी पुत्र सोनी, बस बस कर बस कर बस कर बस कर, बैठ जा बैठ जा सीधे बैठ जा सीधे बैठ जा।
One hour later.
कुल मिलाकर ना दोस्तों चार घंटे काम करने का अभी आप देख सकते हैं कि हमने जो खड्डा है ना वो कितना खोद दिया है। मतलब आप यहाँ से का अंदाजा लगा सकते हो कि मैं ना लगभग छः फुट का हूँ और भाई छः फुट के सामने मतलब लगभग चार फुट का ये जो खड्डा है ना वो हो गया है। तो हमारा पाँच या छः फुट तक का ये खड्डा लेके जाने का पूरा प्लान है। सामने आप देख सकते हैं इतनी मिट्टी हम लोग यहाँ से निकाल चुके हैं और बाकी भाई इस तरह का पूरी मेहनत करने के बाद जो सारी की सारी चीज़ें बनी है, अभी और गहरा करेंगे बट कल करेंगे। मेहनत तो भाई करनी ही पड़ेगी। खैर अभी इतना है कि इस खड्डे से ऊपर ना अभी चढ़ते चढ़ते, जो कि हमने पिछले लगभग थोड़े टाइम में किया है, थोड़ी सी तकलीफ़ हो रही है, आप ये चीज़ समझ लो। तो भाई यहाँ से यहाँ तक और इतना ही गहरा जितना है ना अभी और जाएगा, फिर आगे काम हो जाएगा, तभी जो है ना वो दोस्तों फाइनली Homestay मेहनत के बाद आप लोगों के लिए बन पाएगा। तो अभी तो नज़ारा कुछ दिख नहीं रहा है, फिलहाल मैं चलता हूँ घर के लिए क्योंकि काफ़ी थक गया हूँ और खाना वाना खाने का मन हो रहा है भैया, क्योंकि ना भाई काफ़ी ज़्यादा जोर से भूख भी लगने लग गई है। अभी दोस्तों थक हार के कुल मिला के पहुँचा हूँ बिस्तर में। एंड ना दोस्तों ने भी थोड़ी देर यहाँ पे बैठना था, लेकिन यार वो भी लोग चले गए खाना खाने के बाद, क्योंकि कंडीशन कुछ इस तरह की चल रही है ना भाई घर में। मम्मी आपको पता है सुबह गए थे हॉस्पिटल उसी प्रॉब्लम को लेकर, जो बीपी उनका हाई होता रहता है बार बार एक सौ नब्बे नब्बे तक चला जाता है। परहेज भी कर रहे हैं, दवाई भी खा रहे हैं, उसके बाद भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। पता नहीं फिर इन लोगों को मैं कितना भी समझा लूँ, मैं पर्सनल भी बिठाता हूँ, मेडिटेशन करने को भी बोलता हूँ, ये भी बोलता हूँ कि मम्मी आप ज़्यादा मत सोचा करो चीज़ों के बारे में, लेकिन पता नहीं यार फिर आपको पता है ना थोड़े मतलब बुजुर्ग टाइप के दिमाग हो गए हैं, तो ऐसे में समझा पाना इम्पॉसिबल होता है। पता नहीं बोलते रहते हैं कि क्या क्या सोचते रहते हैं, मुझे नहीं पता यार इन चीज़ों के बारे में। बट ना फ़िलहाल जो मेडिसिन लेके आए थे मम्मी, उस मेडिसिन से भी कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है, उल्टी तबीयत जो है और ज़्यादा ख़राब होती जा रही है। तो ऐसे में अभी भी मम्मी जो है ना ऊपर लेटे पड़े हैं, बोले रहे हैं कि नींद नहीं आती है, ऊपर से उनका दिल बहुत ज़्यादा घटता है। आपको पता है जब दिल घटना स्टार्ट हो जाता है ना तो बड़े मतलब नेगेटिव नेगेटिव सी सोच जो है वो आती है दिमाग के अंदर, और ऐसे में बड़े घबरा सा जाता है इंसान। पिछले कुछ टाइम पहले भी ये चीज़ हुई थी तो मम्मी का पूरा का पूरा फेस जो था ना वो रेड हो जाता था, और अभी सेम टू सेम प्रॉब्लम जो है ना वो वहाँ पे ये चल रही है। तो यार कुछ ऐसा ऐसा चल रहा है। एक तो वहाँ से थक के आया, इधर पे फिर चलो रिया भी थोड़ी अच्छा हो गई है, मतलब उसने खाना वाना बना दिया था तो खाना वाना हमने खा लिया, मतलब खाया तो क्या ही, मतलब यार आप समझ ही सकते हो ना कि क्या है। तो मेरे को तो लगता है अभी ऐसा करना पड़ेगा मेरे को कि कल ना कोई अच्छे से हॉस्पिटल जाके दिखाना पड़ेगा, जैसे कि मेरे को चंबा को लेके जाना पड़ेगा, क्योंकि हमारे यहाँ पे जो हॉस्पिटल है वहाँ पे मतलब उतना भी ज़्यादा हाई ट्रीटमेंट नहीं मिलता है। हाँ ठीक है, मतलब थोड़ा बहुत कोई बीमार होता है, अगर मान के चलो सीरियस कोई प्रॉब्लम नहीं है तो ऐसे में तो ठीक है, अदरवाइज़ यहाँ पे ज़्यादा मशीन वगैरह है नहीं, तो ऐसे में हमें जाना पड़ता है चंबा। तो देखता हूँ अगर सुबह तक मम्मी की तबीयत में कोई फ़र्क दिखता है तो ठीक है, नहीं तो चंबा जाना पड़ेगा। अगर ज़्यादा तबीयत ख़राब हुई तो हो सकता है कि रात को भी निकलना पड़ जाए, जैसी भी कंडीशन आ सकती है। तो दोस्तों कुछ ऐसे ऐसी चल रही है ज़िंदगी। तो आई होप आज का ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा। अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूले, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। Instagram का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, इंस्टा पे फॉलो करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आपसे फिर मुलाकात होगी अगले वीडियो में। भगवान का आपका समय शुभ हो। Take care and bye bye.